अभी दो महीने का भी वक्त नहीं बीता जब मध्यप्रदेश में सोईविन का भाव 11,000 रुपे प्रतिक विंडल था लेकिन अब यहां इसका नियूंतम समर्थन मूले से भी दाम कम हो गया है मध्यप्रदेश के क्रिशी मंदरी कमल पटेल के विदान सभा छेतर हर्दा में 27 अक्टूबर को सोईविन का नियूंतम दाम 1700 रुपे के स्तर पर आगिरा ये बात किसी किसान नेता ने नहीं बताई है बलकि केंद सरकार द्वारत तयार किये गए ओनलाइन ट्रेडिंग प्लैटफॉर्म इनाम पर ये रेट मौजूद है इस प्लैटफॉर्म का केंद सरकार क्रिशी सुधार की दिशा में एक कतम बताती है दाम का ये हाल सोयबीन के सबसे बड़े उत्पादक सूवे का है मंद्य परदेश में देश का 45% सोयबीन उत्पादित होता है दूसरे नमबर पर महराष्ट रहे यहां इस साल 58,054,000 हेक्टर में सोयबीन की फसल बोई गई है जादतर किसान इसी की खेती पर निर्वर है MP में आगर मंडी में सोयबीन का न्युंदम दाम 235,000 हंडवा में 3700,000 हरदा में 1700 और सिहोर में सिर्फ 3000 रुपे कुणल रहा जबकि MSP 3950 रुपे प्रती कुणल दे अधिकतम रेट किसी भी मंडी में 6,000 रुपे प्रती कुंडल तक नहीं पहुंचा है ऐसे में सवाल ये उठता है कि किसानों की आये डबल कैसे होगी सोयवीन का दाम 5,000 रुपे प्रती कुंडल से अधिक होने पर हाय तोबा मचाने वाले लोग अब गायब नजर आ रहे है वही क्रिशी अर्थ शास्तिरी के मताबिक सुधार के नाम पर बनाए गए किसी प्लैटफोर्म पर किसानों को MSP से कम कीमत मिल रही है तो ऐसे बदलाब का किसानों को क्या ही फायदा जब तक सरकार MSP को ई नाम का नियुंतम पराइस नहीं बनाएगी तब तक इसका लाब किसानों को नहीं मिलेगा MSP से नीचे खरीद ना हो तब तो इसकी सार्थ ठकता है दाम कम होने के पीछे आवक में व्रीदी को पतायाज जा रहा है लेकिन क्या इसका सिर्फ यही एक कारण है मंदेपरदेश के किसान नेता का कहना है कि सोयवीन का दाम इतना कम होने के पीछे खादे तेलों के माफियाओं की रण नीती है वो भी सस्ता सोयवीन खरीद कर फिर मेहंगा तेल बेचेंगे उनकी मुनाफ़ा खोरी किसानों और उपभोकताओं दोनों को तबाग कर रही है अगर सोयवीन के दाम का यही हाल रहा तो फिर किसान गुवाई करना बंद कर देंगे दाम कम मिलेगा तो फिर कोई क्यों खेती करेगा खेती नहीं होगी तो खादे तेलों पर हमारी निर्वरता दूसरे देशों पर और ज़्यादा बढ़ती रहेगी मुई क्रिशी शेतर के एक जानकार का कहना है कि सोयमील आयात की वज़ा से किसानों को काफी नुकसान हुआ है सोयमील, सोयबीन के बीजों से तयार किये गए उतपादों को कहते हैं जिनका इस्तिमाल पोल्टरी इंडस्टी में पशु आहर के रूप में किया जाता है सरकार ने 12,00,000 जैनेटीकली मोडिफाइड जीम सोयबीन से तयार सोयमील के इंपोर्ट का फैसला किया था सोयमील इंपोर्ट के फैसले के खिलाफ 26 अगस्त को ही महराश्ट के किरिशी मंतरी दादा जी बोसिय ने केंद सरकार को पत्र लिख कर कहा था कि इंपोर्ट के फैसले से किसान में भारी रोज है इस फैसले के तुरंद बाद सोयबीन की कीमतों में 2000 से लेकर 5,000 रुपे प्रतिक विंडल तक की गिरा वटा गई थी Bureau Report Market Times TV